नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका किसान साथी रवि यादव। किसान भाइयों कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। ये देखिए किसान भाइयों, ठंडी का मौसम आ गया है और आज हम अपने गेहूं में दवा का छिड़काव कर रहे हैं। हमारे भाई साहब दवा डाल रहे हैं और आज मैं हाजिर हुआ हूं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी लेके। किसान भाइयों मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिए, कौन सी दवा मैंने डाला है। किसान भाइयों इस बार हमारी गेहूं की फसल थोड़ा ख़राब हो गई है और ख़राब इसलिए हो गई क्योंकि जमाव कम हुआ, पता नहीं किस कमी से जमाव कम हुआ। और जिन किसान भाइयों के साथ ऐसा हुआ है वो घबराएं मत, इसके बहुत से सॉल्यूशन है। नंबर एक, पहला तो आप जैसे सिंचाई कर रहे हैं, पहली सिंचाई करने के तुरंत बाद खेत में आप पानी लगा रहे हैं, उसके बाद आप जो वैरायटी लगाए हैं खेत में उसी का पुराना बीज पिछली साल का हो या नया बीज मिल जाए तो और बढ़िया है। ये देखिए मैंने गेहूं के छींटे मारे थे, ये भी जम गया है। और जैसे आप पानी लगा के गेहूं के छींटे मार दीजिए, या तो पुराना पिछले साल का वैरायटी मिल जाए वही छींटे मार दीजिए, या तो नया मिल जाए जिस वैरायटी का आपने गेहूं लगाया है वही दुकान से लेके वही छींटे मार दीजिए, और इससे आपकी फसल नुकसान होने से बच जाएगी। क्योंकि जिन किसान भाइयों के साथ ऐसा हुआ है वो ऐसा तुरंत कर दें और किसी से सलाह ना लें। अगर जैसे बहुत से किसान भाइयों से सलाह लेंगे तो हर किसान भाई अलग-अलग सलाह देगा, आप अपना नुकसान खुद कर लेंगे। कोई कहेगा फसल को जुताई करवा के फिर से बुआई कर दो, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा। इसलिए किसी की बातों में मत आइए, किसी से सलाह मत लीजिए। जैसा मैं आपको बता रहा हूँ आप वैसा ही कर दीजिए। सिंचाई करने के तुरंत बाद गेहूं के छींटे मार दीजिए, वो भी गेहूं आपकी जो अच्छा जमा हुआ उसी का साथ पकड़ लेगा और अच्छी पैदावार होगी उसी गेहूं से। और ये देखिए आज हम डाल रहे हैं बथुआ और सरसों और बनरी की दवा। हमारे खेत में बथुआ की मात्रा ज़्यादा है और ये दवा से ले दुकान से दवा लेके आज आया हूँ और हमने छिड़काव शुरू कर दिया है। जो किसान भाई मेरे चैनल पर नए हैं वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और किसान भाइयों के साथ मेरी वीडियो पहुंच सके।
जो किसान भाई नहीं जानकारी पा रहे हैं वो मेरी वीडियो को देखेंगे, उनको अच्छी से अच्छी जानकारी मिलेगी। और मैं इस तरह की अच्छी से अच्छी जानकारी, खेती किसानी से जुड़ी अच्छी से अच्छी जानकारी लेके आता रहता हूँ। इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक मेरी वीडियो पहुंचाइए। और देखिए ये बथुआ बहुत बहुत से खरपतवार हो गए हैं अब तो गेहूं में, लेकिन हमारे फसल में, गेहूं की फसल में ज़्यादा से ज़्यादा बथुआ और सरसों और बनरी, यही 2-3 चीज़ ख़त्म हो जाए हमारी फसल सही हो जाएगी। फिर गेहूं में दवा डालने के बाद तीसरे, चौथे, पाँचवें दिन भी आप खाद डाल सकते हैं। इससे क्या रहता है, आपकी फसल की ग्रोथ अच्छी रहेगी। फसल जब अच्छी रहती है तो अपने आप को भी अच्छा रहता है। जैसे आप अपना बच्चा पालते हैं उसी तरह से किसान भाई अपनी फसल पालते हैं। जब फसल अच्छी रहती है तो किसान भाई भी खुशहाल रहते हैं। इसलिए आप अपने फसल के साथ लापरवाही मत कीजिए। ये देखिए हम दवा डाल रहे हैं, ये सैकरीन ये है और ये धनुवीट है। ये दो दवा मिला के हम अच्छी तरह से डाल रहे हैं। और एक नपना आप बना लीजिए, उसी नपने से आपको जितनी टंकी दवा डालना है उतना आधा लीटर का नपना बना लीजिए। अगर 6 टंकी दवा डालना है तो 6 डब्बा पानी डाल के हर टंकी में, हर मशीन में एक डब्बा पानी डालिए अच्छी तरह मिला के। और मशीन में 2 लीटर 3 लीटर पानी डाल के तब दवा डालिए, फिर उसके बाद पानी डालिए। ऐसा करने से दवा अच्छी तरह से मिल जाती है। और किसान भाइयों, फिर मैं अच्छी से अच्छी जानकारी लेके आऊँगा। तब तक के लिए मेरी वीडियो को देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और ये देखिए ये पाउडर है, वो जो धनविट है वो लिक्विड है। अच्छी तरह से मिला लीजिए। ठीक है किसान भाइयों, फिर मैं अगली वीडियो जल्द ही लेके आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान जय किसान।